हेलो बेटों, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। तो बेटा आज का जो हमारा टॉपिक है वो है cyclotron. और cyclotron आप देख सकते हैं बेटा, हमने यहाँ पे ड्रॉ करके रखा है और दो फिगर बना के रखा है, प्लस हमारा हेडिंग भी cyclotron है। बेटा ये क्लास ट्वेल्थ का टॉपिक है, चैप्टर फोर है magnetic effect of current में का, ठीक है। और velocity filter के बाद का ही हमने ये टॉपिक उठा के लाया है बेटा आपके सामने। तो आज इस पर डिस्कशन करते हैं बेटा, ठीक है। चलिए, तो अगर गौर करें बेटा सबसे पहले तो cyclotron के अरेंजमेंट पर देखते हैं सबसे पहले कि cyclotron मतलब कि सबसे सबसे पहले देखेंगे हम लोग बेटा कि cyclotron होता क्या है। तो पहली बात जानते हैं कि cyclotron एक ऐसा डिवाइस है, cyclotron एक ऐसा डिवाइस है जिसकी मदद से हम चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करते हैं। क्या करते हैं बेटा? एक्सेलरेट करते हैं। जैसे कोई भी चार्ज पार्टिकल हो उसको हम जैसे रुका हुआ है उसको एकदम हाई स्पीड पर कर देते हैं, एक्सेलरेट कर देते हैं। तो यही हमारे cyclotron का काम होता है, क्योंकि कई जगह हमको न्यूक्लियर रिएक्टर्स में हाई एक्सेलरेटिंग पार्टिकल का प्रयोग करना पड़ता है, तो हम उसको हाथ से तो घुमा नहीं सकते तेज़, तो इसीलिए हमको चाहिए होता है बेटा एक डिवाइस जिससे हम उसको क्या कर सकते हैं, बहुत हाई स्पीड से उसको मूव करा सकें, ठीक है। और जहाँ पे हमें ज़रूरत है वहाँ पे ले जाके उस पर उसको ड्रॉप कर सकें और हमारा काम बन जाए। तो अगर आपसे पूछे बेटा कोई व्हाट इज cyclotron, तो क्या कहेंगे? Cyclotron is device which is used to accelerate the charge particles. अब डिपेंड करता है भाई, चार्ज पार्टिकल दो तरह के होते हैं, पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज। तो कौन से तरह के चार्ज पार्टिकल? तो बेटा हम बात करेंगे सिंपल, ये केवल एक तरह के चार्ज पार्टिकल को बस क्या करता है, ये एक्सेलरेट करता है, जिसका नाम क्या है, वो है पॉजिटिव चार्ज। केवल बेटा ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल को ही एक्सेलरेट करता है, नेगेटिव चार्ज पार्टिकल को बिल्कुल एक्सेलरेट नहीं करता है। इसमें रखना ना करना ना रखना कोई मतलब नहीं है, ठीक है बेटा। उस पर हम लोग आगे चर्चा करेंगे कि कहाँ पे करता है कहाँ पे नहीं करता है, लिमिटेशंस के अंदर, ओके। तो चलिए बेटा ध्यान देते हैं हम लोग कि हमने जाना क्या कि व्हाट इज इंट्रोडक्शन में कि cyclotron क्या है। Cyclotron a device which is used to accelerate the charge particles like proton, neutron, alpha particles, helium particles, इन तरह के पार्टिकल्स को एक्सेलरेट करने को हमको काम आता है। तो बेटा इसकी शुरुआत ईओ लॉरेंस यानी कि साइंटिस्ट, दो साइंटिस्टों ने मिलकर इसको बनाया था, जिनका एक का नाम है ईओ लॉरेंस और दूसरे का नाम है एम एस लिविंगस्टन। यानी दो साइंटिस्टों ने, लॉरेंस एंड लिविंगस्टन, दोनों मिलके बनाया था cyclotron. और कब बनाया था? तो 1934 बनाया था बेटा, 1934 में बनाया था इसको। कहाँ पे? तो बर्कली एक जगह है अमेरिका में, कैलिफोर्निया में एक जगह है बर्कली, और वहीं पे उन्होंने यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इसको डिज़ाइन किया था और वहीं सबसे पहली बार इनका इसका भी टेस्ट भी किया था।
तो ये था बेटा हमारा इंट्रोडक्शन cyclotron के लिए। अब हम लोग बात करें बेटा प्रिंसिपल। प्रिंसिपल क्या है? तो जैसा कि अगर हम बात करें कि किसी भी चार्ज पार्टिकल को अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के अंदर प्लेस कर दें, मतलब कि दोनों के मौजूदगी में प्लेस कर दें, तो उसके ऊपर फोर्स भी लगेगा और डायरेक्शन भी चेंजिंग होगी। तो इसी, इसी तरीके से इसी प्रिंसिपल के ऊपर हमारा cyclotron वर्क करता है। क्यों? क्योंकि इसमें मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों की मौजूदगी होती है। इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स लगाता है और मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन चेंज करता है। This is as the principle of cyclotron. तो जब भी आपसे पूछेगा प्रिंसिपल ऑफ cyclotron क्या है, तो आप कहेंगे कि when magnetic field and electric field are arrange in such that that it form 90 degree या perpendicular to each other, then there is application of force applied by electric field on the charge and magnetic field change the direction into rotatory motion. Okay, next है बेटा अब बात करें प्रिंसिपल के बाद तो कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग। तो इसकी कंस्ट्रक्शन देखते हैं हम लोग और वर्किंग के साथ में देखा जाएगा। तो गौर करेंगे यहाँ पे बेटा ये नॉर्थ और साउथ दो ठो मैग्नेट रखे हुए हैं, ठीक है, इसी टाइप का, अ, वर्किंग है, अ, अ, क्या कहते हैं, कंस्ट्रक्शन है इसका, ठीक है बेटा। और यहाँ पे दो डीज रखे हुए हैं। डीज समझते हैं, डीज, डीज का मतलब होता है बेटा कि जैसे कि हमने, अ, मेटेलिक कुछ ऐसे काट लिया, जैसे कुछ मेटेलिक हमने बिल्कुल ऐसे क्या कर लिया है, कट लिया है, यानी काट लिया है, काट के बिल्कुल जिसमें कोई थिकनेस है और मेटेलिक मतलब हमारे पास एक डी शेप में, जैसे ए बी सी डी में जो डी होता है ना, उस शेप में हमने इसको कटिंग करके दो, दो बिल्कुल स्लैब, दो पीसेस हमने इसके अंदर क्या कर दी है, प्लेस कर दी है, जिसके बीच में थोड़ा सा गैप है, थोड़ा सा स्पेस है, अ, बहुत बहुत कम स्पेस है उसके बीच में, ठीक है बेटा। तो आप देख सकते हो ये दो डीज हैं, एक डी वन है, एक डी टू है, और दोनों के बीच में क्या है, गैप है, ठीक है बेटा। गैप इसलिए है क्योंकि हमको चार्ज वहीं पे प्लेस करना है, उनके सेंटर में ही प्लेस करना होता है, ताकि चार्ज को क्या कर सकें हम लोग, एक्सेलरेट करा सकें। नेक्स्ट है बेटा, इसको इन दोनों डीज को देख सकते हैं यहाँ पे हाई एच एफ ऑसिलेटर, यानी कि हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर से क्या करते हैं हम इसको कनेक्ट करते हैं, ताकि बहुत ज़्यादा अमाउंट में इलेक्ट्रिसिटी क्या कर सके, इससे पास कर सके और हमें जो फोर्स लगाना होता है चार्ज पे वो फोर्स लग सके। लगभग बहुत किलो, मतलब किलो वाट में ही लगभग इसमें इसके अंदर बेटा करंट फ्लो कराते हैं, यानी हाई फ्रीक्वेंसी करंट होती है। नेक्स्ट बात करें बेटा, तो जब ये रोटेट करता है ना, जब इसमें घूमता है, घूम के और जब आज हम सबसे मैक्सिमम मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी पहुंच जाती है तो उस समय एक विंडो खुल जाता है उसके अंदर, डीज में एक विंडो होता है, वो विंडो खुलता है और उस विंडो से वो पार्टिकल बाहर निकल के और अपने टारगेट को क्या कर देता है, हिट कर देता है, और उसके बाद उसके आगे का प्रोसीड कार्यक्रम स्टार्ट हो जाता है बेटा, ठीक है। तो हमको बस बीच का केस पढ़ना है कि कैसे पार्टिकल को क्या करता है, वो एक्सेलरेट करता है।
उसी का बेटा एक नॉर्मल, जैसे कि ये तो था थ्री डी थ्री डायमेंशनल, इसका टू डायमेंशनल व्यू देख सकते हैं आप कि ये मैग्नेटिक फील्ड है, आप देख सकते हो इनवर्ट मैग्नेटिक फील्ड है और फिर यहाँ पे ऑसिलेटर लगा हुआ है, दो डीज हैं, डीज में एक विंडो बना हुआ है और यहाँ पे चार्ज रखा गया, चार्ज रोटेट किया, रोटेट किया, रोटेट किया, रिवोल्यूशन किया, रिवोल्यूशन किया और बाहर आ गया जब उसके पास मतलब कि एनर्जी बहुत हाई हो गई, ठीक है बेटा। तभी तो ये फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर है, हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर इसीलिए कहते हैं उसको। नेक्स्ट अगर चर्चा करें बेटा हम लोग तो <clears throat> ये हो गया कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन में आया। अब वर्किंग क्या है, वर्किंग समझते हैं। तो वर्किंग में ये है कि सबसे पहले हम एक चार्ज को, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल को यहाँ पे लाके सेंटर में रख देते हैं। जब उसमें रख देते हैं तो उसके ऊपर मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों का एक्शन होता है। तो मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, मैग्नेटिक फील्ड उसको सर्कुलर मोशन में लाने की कोशिश करता है चार्ज पार्टिकल को, और इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करता है, उसको फोर्स देने की कोशिश करता है। जैसे अगर हम बात करें तो यहाँ पे चार्ज पार्टिकल है, तो अगर मान चलिए कि इसमें क्या है बेटा, इसमें है आपका पॉजिटिव और इसमें है निगेटिव, तो पॉजिटिव वाला इसको रिपल्सन करेगा तो उधर जाएगा, जो ही उधर जाएगा तब तक ये निगेटिव, ये पॉजिटिव बन जाएगा और ये निगेटिव। क्यों? क्योंकि जब भी हम करंट की बात करते हैं तो करंट ऐसे मूव करता है, जब ऐसे मूव करता है तो एक बार प्लस, एक बार माइनस, एक बार प्लस, एक बार माइनस, तो एक समय ये वाला प्लस होगा तो ये वाला माइनस हो जाएगा, जब ये वाला प्लस होगा तो ये वाला माइनस हो जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट बेटा लगता है। तो गौर करो, पहले वाले के लिए अगर ये वाला प्लस है और ये वाला माइनस है तो प्लस वाला पार्ट उस पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा, रिपल्सन करेगा। रिपल्सन करेगा तो वो दूसरी डी की तरफ जहीं जा ही रहा होगा तब तक तुरंत क्या हो जाएगा, पोलैरिटी चेंज हो जाती है। अब ये क्या बन जाएगा, निगेटिव, और ये क्या बन जाएगा, पॉजिटिव। तो जब ऐसा होगा तो उस समय अब ये निगेटिव तो निगेटिव तरफ वो अट्रैक्ट होने लगेगा और इधर से रिपल्सन होगा तो फिर ये इधर जाएगा, फिर वही काम मतलब कंटिन्यूसली रिपीट होता रहेगा, तो फिर ऐसे, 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 और कंटिन्यूसली इस रोटेशन के साथ और रेडियस के बढ़ने की वजह से बेटा उसके अंदर मोमेंटम क्रिएट होगा और मोमेंटम से एनर्जी क्रिएट होगी और एनर्जी से वो बहुत ही हाईली स्पीड में आ जाएगा और एक विंडो गेट खोल के उसको हम लोग बाहर निकाल देंगे। तो ये था बेटा हमारा वर्किंग। ओके, अब वर्किंग में और भी चीज़ें हैं बेटा कि हम इसके इसको इस पूरे सेटअप को ना वैक्यूम में करते हैं। वैक्यूम में इसलिए करते हैं ताकि एयर के पार्टिकल से ये पॉजिटिव चार्ज स्ट्राइक ना कर जाए, क्योंकि अगर हम ओपन एयर में करेंगे भाई एयर के अंदर पार्टिकल हैं जो पॉजिटिव चार्ज की तरह होंगे और क्या पता पॉजिटिव चार्ज के संग वो एयर के पार्टिकल आके टकरा जाए तो और भी दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए हम उसको प्योरली किस में करते हैं, फुल वैक्यूम चैम्बर के अंदर करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं बेटा हम लोग इसमें, ये हो गया हमारा कंस्ट्रक्शन और वर्किंग क्लियर। नेक्स्ट बात करते हैं थ्योरी की बेटा। थ्योरी क्या है, तो इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा जो फोर्स लगाया जा रहा है वो सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर है। ठीक है, कैसे, तो गौर करेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड का formula हमारे पास Q V B sine theta.
और V और B के बीच में एंगल कितना है, गौर करो, तो V और B के बीच में एंगल है 90 डिग्री। देख लीजिए यहाँ पे ये V motion है और यहाँ पे B इनवर्ट है, तो motion inward, motion inward, motion inward, तो कितना बन रहा है बेटा, ये बन रहा है 90 डिग्री। तो 90 डिग्री है तो ये साइन 90 वैल्यू 1 हो जाएगी इज इक्वल टू, और ये बेटा एफ सी का मतलब है सेंट्रीपिटल फोर्स, सेंट्रीपिटल फोर्स क्योंकि ये, अ, सर्कुलर मोशन कर रहा है तो सेंट्रीपिटल फोर्स एक्ट करेगा ही करेगा, तो ये हो जाता है बेटा M V square by R. अब जो कटने वाला कटा देते हैं हम, एक भी से एक भी कट जाता है, साइन 90 वैल्यू वन, वन हो जाएगी, तो यहाँ पे R is equal to M V by Q B हमारे पास, यानी हम निकाल देते हैं बेटा कि जो सर्कुलर, जो सर्कुलर पाथ को फॉलो कर रहा है चार्ज, पॉजिटिव चार्ज जो फॉलो कर रहा है उसका रेडियस क्या होगा, ये होगा। और अगर हमको उसकी वेलोसिटी पता करनी है कि वो किस वेलोसिटी से मूव कर रहा है उस सर्कुलर रेडियस में, तो यहाँ से निकल जाएगा बेटा, आ, v is equal to ये हो जाएगा आपका Q B R by M, ये formula हो जाएगा आपका वेलोसिटी का। तो ये है रेडियस का कि किस रेडियस से ये क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, और ये वेलोसिटी का कि कौन से वेलोसिटी के साथ वो रोटेट कर रहा है उस रेडियस में, ठीक है। तो ये दोनों हो गया बेटा, यहाँ से सिस्टम आ गया बेटा। नेक्स्ट अगर हम बात करें टाइम पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन, यानी एक रिवोल्यूशन करने में कितना समय ले रहा है, तो हमारे पास formula है two pi R by V, और हमारे पास आर की वैल्यू हमने लाई है यहाँ से, तो रख दो टू पाई आर के जगह पे लिख दो बेटा M V upon Q B V, V से भी कट गया तो हमारे पास मिला two pi M upon Q B. तो ये है बेटा टाइम पीरियड फॉर रिवोल्यूशन, यानी एक रिवोल्यूशन करने में कितना वक्त लगा है, यानी कितना समय लगा है उस चार्ज के द्वारा, ये हमारे पास टाइम पीरियड आ गया। ओके बेटा, तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जिसको आपको दिमाग में रखने हैं जब आप डिराइव करेंगे, जब आप इसको लिखेंगे पेपर्स के अंदर या कहीं और भी, तो आपको इस सब चीज़ों का ध्यान देना पड़ेगा। अक्सर, अ, एमसीक्यू क्वेश्चंस में इन, इन सब का प्रयोग कर दिया जाता है बेटा, तो थोड़ा सा दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, लेकिन निश्चिंत रहिए कोई दिक्कत नहीं है। अक्सर एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट पूछता है कि, अ, what is the cyclotron frequency, यानी cyclotron फ्रीक्वेंसी क्या है। तो आपको पता है ना कि फ्रीक्वेंसी क्या होता है, तो frequency is equal to one upon time period, यही होता है ना। और टाइम पीरियड हमारे पास आया है two pi M by Q B, Q B, तो जब उसका रेसिप्रोकल कर देंगे यानी Q B upon two pi M कर देंगे बेटा, तो इसी को कहते हैं हम लोग cyclotron फ्रीक्वेंसी। तो अब अगर आपसे एमसीक्यू में पूछता है cyclotron फ्रीक्वेंसी कौन सी है इनमें से, तो चार ऑप्शन दे देगा, चार ऑप्शन में बदल बदल के देगा। अब आपको ये बात गौर करना रहेगा कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है और उस पर करेक्ट पर टिक मारना है, ठीक है। तो इस पर ध्यान देना बेटा, cyclotron फ्रीक्वेंसी अक्सर पेपर में जे यू, जे यू ई के पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। और B S C, B H U, B S C में भी पेपर में क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है।
हो गया बेटा। तो ये था बेटा हमारा रिक्वायर्ड थ्योरी कि जिसमें हमने रेडियस निकाला कि किस रेडियस से ये इसमें इसके अंदर रोटेट करता है। दूसरा हमने वेलोसिटी निकाला कि ये जो चार्ज पार्टिकल है वो किस वेलोसिटी से सर्कुलर पाथ को फॉलो कर रहा है, और टाइम पीरियड निकाला कि एक सर्कुलर पाथ को फॉलो, अ, कंप्लीट करने में उसको कितना समय लग रहा है, और फिर हमने फ्रीक्वेंसी निकाली जो frequency is equal to one by T, जिसको कहते हैं बेटा cyclotron की फ्रीक्वेंसी। ओके क्लियर। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे अगर बात करें हम लोग तो <clears throat> हम बात करते हैं काइनेटिक एनर्जी, यानी कि जब काइनेटिक, जब उस चार्ज पार्टिकल के पास बहुत ज़्यादा एनर्जी हो जाएगी तो उसको काइनेटिक फॉर्म में हम कह सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा एनर्जी कितनी होगी, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी जब उसको छोड़ा जाएगा विंडो खोल के, तो वो होगी बेटा K E max, K is equal to Q square B square R naught square upon two M. तो ये आपको रिलेशन बस दिमाग में नोट करना है बेटा, ठीक है। इसका derivation भी है जो half M V square basis है, पर आपको बस इतना ही दिमाग में नोट करना है। ओके चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो आगे बात करेंगे हम लोग लिमिटेशंस की। लिमिटेशंस क्या होते हैं, यानी कि क्या-क्या कमियां हैं जो cyclotron की हैं। तो पहली बात करते हैं कि m is equal to M naught root under one minus V square by C square, जिसको कहते हैं थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, जो आइंस्टीन ने दिया था। इसमें बोला था कि इसमें जो, अ, cyclotron फ्रीक्वेंसी होती है बेटा वो डिक्रीज हो जाती है। डिक्रीज हो जाती है क्यों? क्योंकि मास सडन इंक्रीज होने लगता है। जब पार्टिकल का स्पीड एक्सेलरेट करता है तो cyclotron फ्रीक्वेंसी घटेगी, इसका मतलब मास में इंक्रीजमेंट हो रहा है। जब मास में इंक्रीजमेंट होगा यानी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को फॉलो कर रहा है, जब ऐसा होगा तो वो क्या करेगा, वो cyclotron की फ्रीक्वेंसी को फॉलो नहीं करेगा, वो cyclotron की तरह बिहेव नहीं करेगा। अब उसके पास उतना चार्ज, उतना पावर नहीं रह पाएगा कि वो जहाँ पे हिट करे वहाँ पे हमको एक्शन करे, वहाँ पे हमें वर्क करके दे। तो उसके लिए क्या करते हैं, तो उसके लिए जिस चीज़ की कमी हो जाती है, जब मास बढ़ जाता है चार्ज का बेटा, तो जिस चीज़ की कमी होती है, अगर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कम हो रही है तो हम मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू क्या कर देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं। तो जब मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू इंक्रीज करते हैं हम लोग पूरे cyclotron सिस्टम के अंदर, तो उस प्रोसेस को कहते हैं हम लोग सिंक्रोट्रॉन। क्या कहते हैं बेटा, सिंक्रोट्रॉन। यानी when we increase the intensity of magnetic field in the cyclotron, that is called synchrotron. और अगर हमको इलेक्ट्रिक फील्ड यानी कि इलेक्ट्रिसिटी की एसी अल्टरनेटिव करंट की वैल्यू बढ़ानी पड़े तो उसको बोलते हैं हम लोग सिंक्रोसाइक्लोट्रॉन। ठीक है बेटा। तो ये जो दो तरीके थे, पहला सिंक्रोट्रॉन मैग्नेटिक फील्ड के लिए होता है, मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज करना हो तो, और सिंक्रोसाइक्लोट्रॉन ये होता है बेटा आपके इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए, जब आपको इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी इंक्रीज करनी पड़े। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं बेटा दूसरा, cyclotron के अंदर केवल पॉजिटिव चार्ज एक्सेलरेट होंगे, इसका मतलब नेगेटिव यानी इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट नहीं होगा, एंड न्यूट्रॉन भी एक्सेलरेट नहीं होगा क्योंकि neutron is a neutral charge, क्यों केवल बस पॉजिटिव चार्ज ही एक्सेलरेट होता है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात करें बेटा इसका यूजेस, इसका यूजेस क्या है, यानी कि cyclotron की यूजेस क्या है। तो सबसे ज़्यादा इसका प्रयोग किया जाता है बेटा मेडिकल्स। मेडिकल्स का मतलब जो कहीं पे अगर डायग्नोसिस करना हो, माने कोई बीमारी का डायग्नोसिस, जैसे कैंसर वैंसर का डायग्नोसिस करना हो, चाहे कोई सेल्स हैं बहुत सडन ग्रोथ हो रहे हैं उनका डायग्नोसिस करना हो, कोई बहुत ही स्पेशल जो प्रॉब्लम है जो कि ब्रेन से रिलेटेड है उसका डायग्नोसिस करना हो, तो हम यहाँ पे cyclotron का प्रयोग करते हैं। एंड पावर प्लांट रिएक्टर, और रिएक्टर में कभी फ्यूजन फिजन में आवश्यकता पड़ती है इसकी, तो वहाँ पर भी हम लोग प्रयोग करते हैं। तो ये जो दो चीज़ें हैं बेटा बहुत ही मेन जगह है जहाँ पे हम cyclotron का प्रयोग करते हैं उसके उपयोग के लिए। ओके बेटा, तो ये करके बेटा हमारे सामने जो cyclotron का टॉपिक था ये हो गया समाप्त। और कोई भी इससे डाउट हो बेटा तो आप हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हमारा डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में आप मेंशन कर सकते हैं बेटा। ठीक है, चलते हैं बेटा, जय हिंद।